कुणाल सर नीट का एग्ज़ाम पाँच मई को आ गया है और बच्चे रिवीजन को लेके थोड़ा परेशान हैं तो बच्चों को गाइड कीजिए कैसे बच्चे कैसे revision करें क्या क्या करें, कैसे पढ़ना है, कैसे नहीं।
बिल्कुल सर, मैं बच्चों को अब गाइड करता हूँ कि बच्चों देखो नीट का डेट शीट बहुत पहले आ गया था, नोटिफिकेशन बहुत पहले आ गया था। मैं उस समय से आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ हूँ और चाहता हूँ कि आप लोग का सिलेक्शन जितने अच्छे से अच्छे मेडिकल कॉलेज में हो। तो बच्चों, मैंने आपको बहुत पहले भी बताया है कि नीट में क्या होता है, ये एग्जाम थोड़ा पैटर्न अलग है। आप समझिए, आपके पास पेशेंट आया है, एक मिनट के अंदर में ये डिसीजन लेना है, इमरजेंसी में पेशेंट आया है और एक मिनट में डिसीजन लेना है कि सर उस पेशेंट को बचाना है या ख़त्म कर देना है। बिल्कुल इमरजेंसी में तो वही कंडीशन होता है कि कौन सा मेडिसिन देना है और कौन सा मेडिसिन नहीं देना है।
इमरजेंसी में तो
तो बच्चों को बस एक मिनट में क्वेश्चन को पढ़ना भी है, क्वेश्चन को देखना भी है और क्वेश्चन को उसी के अकॉर्डिंग सॉल्व करके गोला भी भर देना है, ओएमआर सीट फिल कर देना है।
सोल्व करके गोला भी बढ़ना
मतलब 20 सेकेंड में क्वेश्चन को पढ़ना है, 30 सेकेंड के अंदर में आंसर कर देना, 10 सेकेंड में गोला रेडी करके बच्चों को फिल कर देना है। मतलब 180 क्वेश्चन 180 मिनट होता है बच्चों के पास। तो ये पैटर्न थोड़ा समझना पड़ेगा, इंजीनियरिंग से थोड़ा सा ये अलग है।
थोड़ा डिफरेंट है।
देखिए इंजीनियर का काम क्या है, प्रॉब्लम को सॉल्व करना, और यहाँ क्या है, प्रॉब्लम को सॉल्व करना है लेकिन कम समय में। इंजीनियर के पास कोई मरने वाला चांस नहीं था कि कोई मर रहा है उसके काम ना हो तो, लेकिन यहाँ पर सर है।
यहाँ दिक्कत है।
यस, तो सर बच्चों को ये चीज़ समझना पड़ेगा। तो इसलिए नीट का एग्जाम थोड़ा सा टफ भी हो जाता है इसी रीजन से कि बच्चों को quick decision making power check की जाती है। यहाँ ये नहीं चेक किया जाता कि नॉलेज कितना है। इसीलिए सर मैं हमेशा बच्चों को बोलता हूँ कि अब कम समय बच गया है तो बच्चों को revision ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए उन टॉपिक्स का जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। जैसे कि बायो में मैं हमेशा बोलता हूँ कि बच्चों बायो में देखो कि वेटेज किसका ज़्यादा है। जैसे कि ह्यूमन फिजियोलॉजी, आराम से जूलॉजी में ज़्यादा नंबर आता है, जूलॉजी पे फोकस कर दो। बोटनी के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं सर, तो बोटनी में मैं बच्चों को बोलता हूँ ecology, molecular basis of inheritance, biotechnology, genetics, उसके बाद सेल बायोलॉजी, इन सब पर ज़्यादा फोकस करो, जिससे सात आठ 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 क्वेश्चन आते हैं, इन सब चैप्टर पर ज़्यादा फोकस करो। और बच्चों revision के लिए मैं एक चीज़ अब इस समय बता रहा हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सर ने भी ये पॉइंट मेरे से बार बार बोला कि बच्चे परेशान हो रहे हैं, revision के लिए बताओ। revision के लिए एक पॉइंट बता रहा हूं, इसको फॉलो करो। अब अगले पांच सात दिन तक बस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाते जाओ।
पीवाई के जितना ज़्यादा हो सके टाइम।
यस, जितना ज़्यादा पीवाईक्यू हो सके ना सर, उतना ज़्यादा अगर बच्चे पीवाईक्यू लगाते हैं तो उससे क्या होगा कि उनको एक डाइवर्सिटी ऑफ क्वेश्चन भी मिलेगा और प्लस उनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, अच्छा ये पॉइंट मुझे नहीं आती, इसको पढ़ लेना एनसीईआरटी से। बायो में एक बात बताता हूं, एनसीईआरटी पे फोकस कीजिए इस समय, अभी कुछ भी नया नहीं पढ़िए, जो पढ़ रखे हैं उसी को रिवाइज कीजिए। फिजिक्स में जैसा सर मुझे बाद में बताते हैं, फिजिक्स में आप गाइड कीजिए सर बच्चों को, फिजिक्स बहुत जरूरी है।
एक सर फिजिक्स में थोड़ा हम बता फिजिक्स में सर क्या थोड़ा मॉडर्न फिजिक्स वाला जो पार्ट है
बच्चे जितना ज़्यादा फोकस करोगे ना इस समय revision पे, वो इंपॉर्टेंट है। और उन चैप्टर्स का revision करो जिससे नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा आए हैं, जेनेटिक्स, मॉलिक्यूलर, इन सब का जितना ज़्यादा revision कर सकते हो, बायोटेक दबा के revision करो बेटा। तीस क्वेश्चन तो अकेले यही दे करके जाएगा, इकोलॉजी दस पंद्रह क्वेश्चन ऐसे ही दे करके चला जाएगा, नंबर देता है सर ये चैप्टर्स।
वही बायो में थोड़ा
बिल्कुल सर, मैं कहता हूँ मेडिकल कॉलेज पहुंचने के लिए बायो आना बहुत जरूरी है, और फिजिक्स सर ये बताता है कि बिल्कुल कौन सा मेडिकल कॉलेज कितना बढ़िया से मेडिकल कॉलेज ले जाओगे।
बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिजिक्स सर रैंक दिलाएगा। कौन सा वही वही फिजिक्स कौन सा मेडिकल कॉलेज कितना अच्छे से जाओगे।
बिल्कुल सर बिल्कुल। तो मैं बच्चों को हमेशा ये बोलूंगा, बच्चों अच्छे से कीजिए, पाँच दिन बचे हैं, पाँच दिन के बाद लाइफ चेंज हो जाएगी। आप एक ऐसे जगह पे होंगे जहां पे आपके माँ बाप, आपका सबका नाम एकदम बढ़िया होगा। एक बात बोलते हैं ना, नाम करो ऐसा कि काम हो जाए और काम करो ऐसा कि तुम्हारे नाम से ही काम हो जाए।
वाह सर क्या बात है।
कहते हैं ना सर ये बात। तो बस बच्चों ऐसा नाम करके आओ कि आपके नाम से ही सबका काम हो जाए।
यस सर
एक बार मैं बोल दूं, अरे मैं इनका टीचर हूं, मैं इस नाम से जाना जाऊं कि सर मैं फलाने फलाने का टीचर हूं। मैं जैसे ही जाऊं वहां पे, मैं आपके लाइन में हॉस्पिटल में जब खड़ा रहूं तो मैं आपके लाइन में खड़ा रहूं और मैं बोलूं अरे डॉक्टर साहब से मिलना है मुझे मिलवा दो, और आप आकर के बोलो अरे सर लाइन में कहाँ खड़े हो, आप आ जाओ सर हमारे पास पहले नंबर पे आप आओ। इसमें मजा है सर, खुशी आएगी सर इस चीज में, वही ना सर।
वही सर मज़ा उससे खुश बहुत खुशी आएगी सर।
तो चलो बच्चों एग्जाम को।
Okay thank.